Hello dear friends, welcome to Exam Guru ji. So आज हम नेक्स्ट मॉक टेस्ट आपके लिए लेके आए हैं, uh, जिसमें uh, हमारे बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं रहेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की अपनी ये वीडियो। सो, सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे एक न्यूमेरिकल दिया गया है। न्यूमेरिकल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो क्या न्यूमेरिकल बोल रहा है, during standard protractor compaction test the mass of soil and water, mass जो दिया गया है सॉइल एंड वाटर का वो हमें इतना दिया गया, 1800 ग्राम सॉइल का मास है एंड जो पानी का कंटेंट है वो 13% है। If the volume of protractor mould जो है उसकी वॉल्यूम जो है वो 1000 सेंटीमीटर क्यूब है, then हमें ड्राई डेंसिटी ऑफ सॉइल की वो फाइंड आउट करनी है। सबसे पहले जब भी आप कंपैक्शन टेस्ट यूज करते हैं तो उसमें कुछ इक्विपमेंट होते हैं, जैसे कि स्टैंडर्ड प्रोटेक्टर टेस्ट के बारे में यहाँ पे हमें बताया गया है। एक मॉडिफाइड प्रोटेक्टर टेस्ट होता है, तो उसमें कुछ इक्विपमेंट यूज होते हैं, जैसे कि हैम्बर यूज होता है, मोल्ड का जो फ्री फॉल होता है वो कितना होता है एंड मोल्ड की जो वॉल्यूम होती है वो कितनी होती है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको कई बार बताई हुई है। अगर आपने आपको नहीं पता है तो आप हमारी एच पी जे का क्रैश कोर्स जो है उसमें जाकर देख सकते हैं, हमने आपको वहाँ पर थ्योरी बेस में बताया हुआ है। तो जैसे कि यहाँ पे स्टैंडर्ड के बारे में बताया गया, तो इसमें नंबर ऑफ लेयर जो रहती है वो 3 रहती है। इस, इसके बारे में 3-4 चीज़ें मैं बता देता हूँ। जो वेट होता है हैम्बर का वो 2.4 का, का होता है एंड जो हाइट होती है फ्री फॉल की वो तीन सौ चार पॉइंट आठ एम एम की होती है एंड जो वॉल्यूम होती है मोल्ड की वो 944 सीसी होती है। ये आप सेंटीमीटर क्यूब होती है, ये होती है भाई। ये सारी चीज़ें आप याद रख लीजिए, तो वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अब हमसे यहाँ पे ड्राई डेंसिटी को फाइंड आउट करने को बोल रहा है। तो ड्राई डेंसिटी जो होती है वो आपको पता है कि भाई वो होती है bulk density over 1 plus W, ये होती है। सबसे पहले हमें ये वाला जो है ये फाइंड आउट करना है, क्योंकि हमारे पास ये दिया नहीं है। एक तो ये आपको पता है कि कांस्टेंट वैल्यू है, डब्ल्यू वाटर कंटेंट दिया गया है, लेकिन ये बल्क डेंसिटी नहीं दी गई है। तो बल्क डेंसिटी जो होती है वो होती है mass over volume, mass over volume, ये आपको पता होना चाहिए। मास ओवर वॉल्यूम जो होती है वो बल्क डेंसिटी होती है, वो सॉइल को फाइंड आउट करने का फॉर्मूला होता है। तो मास कितना है हमारे पास, 1800 है। वॉल्यूम कितनी दी गई है मोल्ड की, 1000 है। तो इसको फाइंड आउट कीजिए आप, फाइंड आउट करेंगे तो हमारे पास 1.8 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा। ये हमारे पास बल्क डेंसिटी जो है वो आ चुकी है। तो अब हम फाइंड आउट करते हैं bulk density over 1 plus W, यानी कि 1.8 ओवर 1 प्लस, इसको यहाँ पे परसेंटेज में दिया गया है, अगर इसको पॉइंट में बदलेंगे तो हमारे पास 0.3 वन थ्री आ जाएगा। तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो हमारे पास one point five nine gram पर सेंटीमीटर क्यूब ही हमारे पास ड्राई डेंसिटी जो है वो आ चुकी है। ऑप्शन वन हमारा इस क्वेश्चन में आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए। सो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the following is not consider in plinth area estimate method. Plinth area estimate method जो होता है उसमें आप किसको कंसीडर नहीं करते हैं। सबसे पहले प्लिंथ एरिया जो होता है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि भाई ये क्या होता है। तो प्लिंथ एरिया जो होता है कवर बिल्डअप एरिया होता है, इसको आप मेजर कर सकते हैं, फ्लोर लेवल से इसको मेजर कर सकते हैं। सभी को पता होगा प्लिंथ एरिया जो होता है इसका एक और नाम होता है, वो होता है build up area. Build up area जो होता है ये प्लिंथ एरिया का ही दूसरा नाम है। ये पॉइंट आप याद रखिए। तो प्लिंथ एरिया एस्टिमेट जो होता है उसमें ओपन एरिया जो होता है वो इंक्लूड नहीं होगा, एंड जो कोर्ट यार्ड इनके आँगन जो होता है वो नहीं होता है, बालकनीज वगैरह जो होती है वो इंक्लूड नहीं होती है। सो, यहाँ पे, अ, कोर्ट यार्ड यानी कि आँगन दिया हुआ है तो हमारा आंसर सेकंड हो जाएगा। बाकी ये भाई होते हैं सब कुछ। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, अ, which of, uh, these is negative error. भाई नेगेटिव एरर जो होता है, अ, ये इसके बारे में आपको पता होना ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भाई नेगेटिव एरर, पॉजिटिव एरर। तो नेगेटिव एरर की अगर हम यहाँ पे बात करें तो when the major length of line is less than actual length. मान के चलो कि एक्चुअल लेंथ जो है वो 20 मीटर की है और आपने जो मेजर की है वो कम है। मेजर लेंथ जो होती है वो लेस देन होती है एक्चुअल लेंथ से, तब हमारा नेगेटिव एरर आता है। When the length of chain is too long, या ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि when the length of chain is too long is called negative error. ये पॉइंट आप देख लीजिए। अब हमसे पूछा गया, यहाँ पे पॉइंट्स दिए गए हैं कि भाई किस वजह से आता है, तो इसके कुछ पॉइंट्स होते हैं वो आपको पता होने ज़रूरी है। सो, यहाँ पर जो ऑप्शन दिया गया है वो ऑप्शन नंबर सेकंड दिया गया है, वेरिएशन इन टेम्परेचर, ये पॉइंट दिया गया है। टेम्परेचर चेंज होने की वजह से नेगेटिव एरर आ सकता है। ओपनिंग ऑफ रिंग जॉइंट जो होते हैं उसकी वजह से एरर आ सकता है। वेयरिंग ऑफ कनेक्टिंग रिंग्स जो होते हैं उसकी वजह से ये एरर आ सकता है। तो ये सेकंड आंसर हमारा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, तो process of taking level on each side of main line at right angle to that line is called. उसको हम क्रॉस सेक्शन लेवलिंग बोलते हैं, क्रॉस सेक्शनल लेवलिंग।
अगला क्वेश्चन देखिए, isolated storm is represent in hydrograph with. Hydrograph जो होता है उसमें आइसोलेटेड स्टॉर्म जो होता है वो रिप्रेजेंट किया जाता है विद सिंगल पीक के साथ रिप्रेजेंट किया जाता है। सिंगल पीक जो होता है उसके साथ रिप्रेजेंट किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, एज पर हमारे इस IS code के अकॉर्डिंग तो maximum permissible limit for lead effluent discharge into public sewer. Lead जो होता है उसकी मैक्सिमम परमिसिबल जो लिमिट होती है हमारे इस IS code के अकॉर्डिंग कितनी होती है? मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है, वन एम जी पर लीटर होती है। ये लिमिट आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, when the ambient lapse rate is greater than the dry ambient lapse rate the atmosphere is said to be. Atmosphere जो होता है उसको आप क्या बोल सकते हैं? हम उसको बोलते हैं सुपर एम्बिएटिक लैप्स रेट बोलते हैं। ऑप्शन सेकंड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे, अ, ट्रैफिक साइन दिए गए हैं, दूसरे कॉलम में उसकी शेप दी गई है कि भाई किस तरह की शेप होती है। जैसे कि यहाँ पे देखिए एक रेगुलेटरी साइन दिया गया ऑप्शन ए में, तो रेगुलेटरी साइन जो होता है उसको आप मैंडेटरी साइन जो होता है उस नाम से भी जान सकते हैं। इनके इसका दूसरा नाम मैंडेटरी साइन भी होता है। तो इसकी जो शेप होती है वो किस तरह की होती है, रेगुलेटरी या फिर मैंडेटरी साइन जो होता है इसको आप यूज करते हैं ताकि आप रोड यूजर जो होते हैं उसको इन्फॉर्म कर सके सर्टेन लॉ एंड रेगुलेशन जो आप प्रोवाइड करते हैं सेफ्टी के बारे में, उसके बारे में आपको जानकारी देता है। इसकी शेप की अगर आप बात करेंगे तो ये सर्कुलर इन शेप होता है। जैसे इसके, अम, एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, स्टॉप साइन हो गया हमारे पास, गिव अवे साइन हो गया, जैसे कि इस तरह से दिया होता है कि भाई, अ, आपको इस तरफ जाना है या फिर, अ, कितने इतने किलोमीटर दूर है, स्पीड लिमिट, स्टॉप साइन जो होता है आपने देखा होगा ऑक्टागोनल होता है, लेकिन इसकी जो शेप होती है वो सर्कुलर ही बताई गई है IS code के अकॉर्डिंग। अब नेक्स्ट पॉइंट में देखिए वार्निंग साइन। वार्निंग साइन जो होता है, अ, वो उसकी शेप कितनी कैसी होती है। वार्निंग, वार्निंग की अगर आप बात करें तो इसकी शेप जो होती है वो ट्रायंगुलर होती है वार्निंग की, ट्राई इनके ट्रायंगल होती है। तो इसको भी आप याद रखिए। अगर, अ, इसके आल्सो नाउन की बात करें वार्निंग साइन की, तो इसको काउशनरी साइन के नाम से जाना जाता है, काउशनरी साइन के नाम से भी जाना जाता है। ये पॉइंट भी आप याद रखिए। ये, अ, जो रोड यूजर होते हैं उसको वार्निंग देने के लिए ही यूज किया जाता है, तो ये चीज़ आप याद रखिए। अब लास्ट में एक ही बचता है कि भाई इन्फॉर्मेटरी साइन जो होता है उसका एक ही बचता है, तो रेक्ट एंगुलर इसकी शेप होती है। मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है इंफॉर्मेटरी साइन जो होता है, ये रोड यूजर जो होता है उसको गाइड करने के लिए ही नाम से स्पष्ट है कि भाई इन्फॉर्मेशन दे रहा है आपको भाई किस चीज़ के बारे में, कि भाई आपको जो डेस्टिनेशन है वो यहाँ पर है, आप यहाँ से जाएंगे तो सेफ जाएंगे, इजी जाएंगे ट्रैवल जैसे भी आपको करना है। तो ये साइन जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगले कुछ पॉइंट देखिए यहाँ पे, identify the traffic sign which do not come under the category of regulatory sign. Regulatory sign की कैटेगरी में इन चारों में से कौन सा नहीं आता है वो हमें बताना है। भाई यहाँ पे वार्निंग साइन आपको मैंने अभी पीछे हमने डिस्कस किया कि वार्निंग साइन अलग है एंड रेगुलेटरी जिसको आप मैंडेटरी साइन के नाम से जानते हैं वो अलग चीज़ है। तो उसमें भाई आप मना कर सकते हैं, स्टॉप मना करने वाली है, नो पार्किंग, भाई ये सारे देखिए मना करने वाली ही चीज़ें हैं, रेगुलर साइन है आपको पता है। सो ऑप्शन फोर हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा, ये रेगुलर यूज होने वाली चीज़ें हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following condition is correct for channel to behave in true regime. तो करेक्ट कौन सी होती है, सिल्ट चार्ज is constant, ये करेक्ट होती है, बाकी कोई भी नहीं होती है। अगला पॉइंट देखिए, the best design of an arch dam is, best design जो होता है वो the load is divided between the arch and cantilever and the deflection at a conjugal points being equal. Conjugate होना था यहाँ पे वैसे, ऑप्शन थर्ड करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the portion of brick obtain by cutting bricks length wise, bricks जो आप उसको लेंथ वाइज भाई काट रहे हैं into two portion is known as, आपको पता है कि भाई क्वीन क्लोजर होती है वो दो पार्ट में डिवाइड करेंगे हाफ हाफ लेंथ वाइज, तो वो क्वीन क्लोजर ही बनती है। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following metamorphic rocks does not have foliated structure. इन चारों में से कौन सी मेटामॉर्फिक रॉक्स जो होती है उसके पास फोलिएटेड स्ट्रक्चर नहीं होता है। तो मेटामॉर्फिक रॉक्स जो होती है वो होती है क्वार्ट्ज, ये इसके पास फोलिएटेड स्ट्रक्चर नहीं होता है। जैसे कि मार्बल जो होता है उसके पास भी फोलिएटेड स्ट्रक्चर नहीं होता है। ये चीज़ें आप याद रखिए। ऐसे कि यहाँ पे कि ये हो गया, इसके पास होता है और इसके पास भी होता है, इसकी यहाँ पर ये तीन जो बचे इनके पास तो होता ही है, ये आप याद रख लीजिए। बाकी किसके पास नहीं होता है ये मैंने आपको दो पॉइंट बता दिए, इनको भी आप अच्छी तरह से देख लीजिए, याद कर लीजिए। अब यहाँ पे देखिए इजी क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया, cantilever of length L carrying के uniformly distributed load W N newton per length for the whole length, the shear force at the free end will be.
आपको पता है कि फ्री एंड पर shear force zero होती है, shear force at the free end is zero and the fix end पर will be W L, इतनी होगी इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। अगला क्वेश्चन देखिए, the maximum stress at which even a billion reversal of stress can not cause failure of material is called, उसको हम एंडोरेंस लिमिट बोलते हैं। वन हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following statement is true about the, uh, pitot tube. Pitot tube जो होती है उसके अकॉर्डिंग कौन सी स्टेटमेंट जो होती है वो सही है। Pitot tube it consist of glass tube bend at right angle, ये बिल्कुल सही है, बाकी सारी गलत है। पिटोट ट्यूब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, ये वेलोसिटी जो होती है उसको मेजर करती है, तो ये चीज़ आप याद रखिए। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट एक्सपेक्टेड, अम, क्वेश्चंस। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।